Hello friends, welcome to Designer Junction. मैं सचिन आज लेकर आ गया हूँ फिर से एक नई क्लास। आज की क्लास में हम V-Ray frame buffer इसको समझेंगे, इसको सीखेंगे। V-Ray frame buffer क्या होता है। लास्ट क्लास में मैंने वीरे सेटिंग्स वगैरह बताया था। आज मैंने सोचा कि V-Ray frame buffer जब आप रेंडर निकालते हो तो नॉर्मल रेंडर निकालते हो, V-Ray frame buffer में निकालते हो, किस तरह का रेंडर निकालते हो, तो उसकी सेटिंग्स क्या, कब क्या बेनिफिट आप यूज कर सकते हो। हो सकता है कुछ टूल्स किसी को ना पता हो, आपको रेंडर आपको निकालना आता भी है, आप यहाँ पे ऐसा कुछ क्लिक करते हो रेंडर निकलने लगता है। ये V-Ray frame buffer है, बट इसमें सारे टूल्स के बारे में आप नहीं जानते होंगे जितने भी आपको टूल्स दिए गए हैं। तो आज की क्लास में हम इन्हीं चीज़ों को समझेंगे कि ये टूल्स क्या है, ये आरजीबी क्या है, ये सब फाइल वगैरह क्या है, तो एडवांस वर्जन में और क्या नया आया है, क्या कुछ है, इसी को आज की क्लास में हम समझते हैं और बेसिक चीज़ें जरूर करने समझेंगे कि क्या इंपॉर्टेंट है, जो सबसे ज़्यादा जरूरी है जानना। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो ऐसा कुछ अभी हम फिलहाल इस रेंडर को यहाँ बंद करते हैं और सबसे पहले बेसिक आपको बताते हैं कि यहाँ आप सेटिंग में जाते हो, जो कि मैंने लास्ट क्लास में आपको वीरे सेटिंग फाइव का वीरे फाइव का सेटिंग बताया था। तो इसमें एक आप जाते हो तो यहाँ वीरे कॉमन, यहाँ कॉमन में तो ये सब मैंने बताया था कि विड्थ और हाइट जो भी एच डी टी वी अभी मैं कर रखा हूँ। देन आप जब वीरे में जाते हो, ये सब सेटिंग मैंने बताया, या टाइप बकेट रखना है ये सब, बट यहाँ सबसे टॉप में एक सेटिंग है जिसको मैं शायद नहीं बताया हूँ, V-Ray frame buffer. तो इसको ये रेंडर करने के जैसे ही आप रेंडर क्लिक करते हो यहाँ पे, देन इसका मेन यूज होता है। तो उससे पहले आपको सेटिंग में यूज करना है या नहीं, डिफॉल्ट आजकल बीस इक्कीस में बाईस में आ गया है कि ये ऑलरेडी ऑन होता है। जैसे ही आप रेंडर पर क्लिक करते हो तो ये ऑलरेडी V-Ray frame buffer में ही, पहले ऐसा नहीं था लेकिन अब डायरेक्ट V-Ray frame buffer में रेंडर चालू होता है क्योंकि बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा है। तो नॉर्मल रेंडर अगर आप निकालते हो तो V-Ray frame buffer को जानो, नॉर्मल का तो आपको ऑलरेडी पता होगा, नहीं हो तो चलिए वो आप सीख जाओगे, बहुत बेसिक। अगर आप V-Ray frame buffer जान जाते हो तो वो भी जान जाओगे, या आप और ज़्यादा है तो आप क्लासेस देखो, बहुत सारे रेंडर्स मैंने निकाले हैं तो उनमें आपको सीखने को मिल जाएगा। तो आज बेसिकली जो है वो V-Ray frame buffer पर है। तो यहाँ से आपको ये ऑन नहीं है अगर, तो यहाँ ऑन करना पड़ता है। यहाँ से इसको यहाँ पे enable build in frame buffer, तो यहाँ पे इसको ऑन करना पड़ता है। देन आपका ये सेटिंग जो आपका साइज, यही साइज आपका जो भी यहाँ पे आपने टाइप कर दिया वही आपका साइज में रेंडर हो, उसके लिए गेट रेजोल्यूशन फ्रॉम मैक्स, तो वो आपको अगर इसे ऑफ कर देते हो तो ये रेजोल्यूशन लेना चालू कर देगा। रेंडर आपका ये रेजोल्यूशन यहाँ का नहीं लेगा बल्कि ये रेजोल्यूशन लेना चालू कर देगा। अब मैं अगर रेंडर करूँ तो ये आपका एच डी में नहीं निकल रहा है, ये 640 बाई 480 में ये रेंडर देखो यहाँ लिखा हुआ आ रहा है 640 बाई 880, तो 480।
तो इसमें ये रेंडर निकलना चालू हो चुका है। तो आपको इसीलिए यहाँ पे अगर डिफ़ॉल्ट चाहते हो कि जो सेटिंग में हमने यहाँ दे दिया वही हो, ऑलरेडी ये डिफ़ॉल्ट ऑन ही होता है, तो इसे ऑन ही रखने में फ़ायदा है। तो यहाँ से इस तरह से आप V-Ray Frame Buffer पर रखोगे, मेमोरी frame buffer, और ये ऑन रहेगा। ये आपका यहाँ से आपने V-Ray frame buffer ऑन कर दिया। बस मेन आपका है यहाँ सेटिंग में बस इतना काम है V-Ray frame buffer के लिए कि ये ऑन होना चाहिए। गेट रेजोल्यूशन फ्रॉम मैक्स इसे भी ऑन कर दो ताकि यहाँ से ये रेजोल्यूशन लेना चालू कर दे। देन आप यहाँ से ऐसा कुछ रेंडर चालू करते हो। जैसे ही रेंडर चालू करते हो, देखिए ये V-Ray Frame Buffer में यहाँ आपका देखो ये रेंडर चालू हो गया, ये आपका V-Ray Frame Buffer में चालू हो चुका है। अब ये देखिए यहाँ ये रेंडर चालू हो रखा है, रेंडर अभी आपका हो रहा है। मेनली ये आप देख रहे हो कि कर्सर मेरा जहां भी जा रहा है, अभी मैं कर्सर को यहाँ कर दूं, ये रेंडर यहाँ से होना चालू हो गया। इसका बेनिफिट तब होता है जब आपका रेंडर चालू हो रहा है, आपको किसी सीन में किसी एक जगह को, पर्टिकुलर जगह को देखना होता है, यार यहाँ पे लाइट अच्छे से पड़ रहा है, जैसे यहाँ पे मुझे देखना है लाइट अच्छे से पड़ रहा है कि नहीं, तो मैं यहाँ पे इस कर्सर को ले जाता हूँ। जैसे ही कर्सर को यहाँ पे ले जाता हूँ, अरे आप यहाँ पे दिखा दिया मुझे पहले रेंडर करके, बाकी चीजों को बाद में करेगा। यहाँ देखना है, मैंने यहाँ पे कर्सर ले गया माउस का, देखो यहाँ पे रेंडर पहले करके दिखाया कि यहाँ पे कैसा है। तो इस तरह से जहां भी आपका कर्सर हो वहां पे आपको रेंडर पहले दिखाए। तो इसके लिए ये बटन ऑलरेडी मैंने ऑन कर रखा था पहले से, इसका ऑन होना जरूरी भी है, पहले से आपका ये ऑन हो ये बहुत जरूरी है। तो इसको आप अगर ऑफ कर देते हो देन ये नहीं होगा, देन आप कर्सर कहीं भी रखो, ऑफ कर दिया, अब ऑफ, ऑफ हो गया, अभी तक वो ऑन था, अब ऑफ हो गया। तो यहाँ से ये ले रहा है, अब कर्सर यहाँ है, उससे उसे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है रेंडर को। तो ये चीज है, अभी आपका रेंडर हो रहा है। देन आपका ये आपका है अल्फा के अगर करना चाहिए या अल्फा के लिए है, ये नॉर्मल है, R G B plus alpha plus V-Ray wire colour. ये जो भी आप यहाँ पे वीरे में एक चीज और मैं बता दूं, सेटिंग में यहाँ पे आप जाओगे, जो भी आप पासेस ऑन, यहाँ पे मैंने लास्ट क्लास में सेटिंग में ये पास के बारे में बताया था, मैं एक पास हमेशा वीरे वायर कलर ये मैं हमेशा निकालता हूँ, स्पेकुलर, शैडो, ये बाकी सारे पास मैं निकालूं या नहीं निकालूं, यहाँ बहुत सारे पास होते हैं, मैं बाकी पासेस निकालूं या ना निकालूं, वायर कलर मैं जरूर निकालता हूँ। उसके पीछे का रीजन क्या है वो भी मैं बताऊंगा। तो यहाँ जो भी आप पास ऑन कर रख, कर रखे होते हैं वो सब कुछ यहाँ से मिलता है। आ, ये आरजीबी जो नॉर्मल मोड में है, ये आपका अल्फा ब्लैक एंड व्हाइट करके, अगर कुछ ब्लैक पार्ट दिखाना हो, अभी इसमें वैसा कुछ नहीं दिखा रहा है बट होता है ब्लैक एंड व्हाइट में। एंड ये आपका वीरे वायर कलर, वायर कलर में क्या होता है, देखो ये हर एक ऑब्जेक्ट का अलग अलग कलर, ताकि फोटोशॉप में काम करने के लिए किसी का लाइट कम करना है, किसी का ज्यादा करना है, तो काफी हेल्पफुल, सिलेक्शन कर लेने के लिए काफी हेल्पफुल होता है। तो इस तरह से वायर कलर, तो ये तीन चीजें यहाँ पे जो भी और भी पासेस होंगे तो वो यहाँ पे शो कर रहा होगा। ये है नौ। उसके बाद यहाँ पे आपका सेव, जो भी आप रेंडर कर रखे हो, मैं रेंडर एक बार चालू कर दूं, जो भी आपका रेंडर हो गया या हो रहा है उसे आप save, complete mainly main render जब आपका हो जाता है तभी आप सेव करते हो। तो यहाँ से जाओगे, यहाँ पे आप जो भी आपका रेंडर या सीधा आप R E N D E R and आपको इसे सेव करना है। तो यहाँ जिस फॉर्मेट में सेव करना है, जेपेग, पीएनजी, जिसमें भी आपको सेव करना है, टिफ टारगा, तो उसमें आप ऐसा कुछ जाओगे एंड यहाँ पे सेव ओके। तो ये इस तरह से आप सेव कर दोगे यहाँ से। ये है यहाँ से ये सेव करने के लिए। देन ये है क्लियर इमेज, अगर रेंडर हो गया आपको अच्छा नहीं लगा इस पर क्लिक कर दोगे गायब हो जाएगा। ये अभी मैंने बता दिया कि जहां भी कर्सर रखोगे तो देन उस हिसाब से उस रेंडर वहां से चालू हो जाएगा। मैं फिर से अगर इसे ऑन कर दिया, मान लो इसको मैं भाई रेंडर होने के बाद कैसे हटा देंगे उसको इसका बताता हूँ। इस पर मैंने मान लो ऑन कर दिया, अब देखो रेंडर यहाँ से चालू हो गया, ये देखो रेंडर यहाँ से यहाँ रख दिया, यहाँ से चालू हो गया। तो ये उसके लिए बहुत बेनिफिट का चीज़ है, ये बहुत ज़्यादा यूजफुल है। तो यहाँ से रेंडर चालू हो गया, मैं फिर से इसे बंद कर देता हूँ। ये आप 50% देख रहे होगे, इस पर अगर आप क्लिक करके रखते हो तो 10%, 25%, 50, 75, 100 से भी ज़्यादा, 25, 100, 150% रेंडर सेटिंग। तो ये रेंडर ये क्या है कि आप जो भी रेंडर सेटिंग कर रखे हो उसके अकॉर्डिंग आपको 10% में निकालना है। तो ये आप रेंडर सेटिंग का 10% ही क्वालिटी आपका रेंडर देगा। यहाँ से आप 20 कर देते हो, 50 कर था अभी ऑलरेडी, तो ये 50% ही रेंडर सेटिंग का निकालेगा। तो यहाँ से 100 से भी ज़्यादा बहुत अच्छा निकालना है तो ये, बट टाइम आपका बढ़ता चला जाएगा। तो ये चीज़ है, आपको कितना क्वालिटी आपको किस तरह का निकालना है उसके लिए। देन आपका यहाँ से आता है ये फ्रे V-Ray frame buffer. अब मान लो ये V-Ray frame buffer क्या है, मान लो मैं यहाँ ले जाता हूँ, मुझे सिर्फ इतने पार्ट का ही रेंडर निकालना है, बाकी का रेंडर नहीं निकालना है। तो मैंने सिलेक्शन ले लिया इतने एरिया का, अब जो है ये इतने एरिया का ही रेंडर निकलेगा, बाकी एरिया का रेंडर नहीं निकलेगा। तो ये आप इस तरह से यहाँ से रीजन रेंडर आप निकाल सकते हो, उतने एरिया का ही सिलेक्शन लिया और उतने का रेंडर निकाल दिया। तो अब मान लो एक बार मैं इसे 10% कर देता हूँ और मैं रेंडर क्लिक करता हूँ, यहाँ पे ये अचानक प्रोडक्शन की जगह पे एट थ्री सिक्सटी चला गया, कोई नहीं आ, तो मैंने फिर से प्रोडक्शन कर दिया एंड यहाँ पे हम फिर से रेंडर करते हैं। तो ये देखिए मैंने अभी 10% कर दिया था, तो ये देखिए कैसा 10% ये निकाल रहा है, आपका रेंडर सेटिंग का बस 10% ही निकाल रहा है। हर चीज उसने रेजोल्यूशन साइज तक कम कर दिया, तो बहुत जल्दी रेंडर भी निकल गया। पर देख सकते हो आप कैसा पिक्सलेट, बहुत ही क्वालिटी आप देख ही सकते हो कि कितना बेकार हो रखा है। तो ये चीज है, मैं यहाँ से इसे अब 150 अगर कर दूं देन रेंडर निकालूं तो आप देख सकते हो अभी बहुत ज़्यादा टाइम भी लेगा। तो ये चीज़ है, इस तरह से अभी मैंने फुल कर दिया। तो यहाँ से ये क्या है कि आपको कितना परसेंटेज अपने रेंडर सेटिंग का निकालना है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो।
देन आपका आता है यहाँ पे ये आपका बहुत ज़्यादा स्टार्ट इंटरेक्टिव रेंडर, जल्दी रेंडर निकालने के लिए बहुत कम यूज करते हैं, इसका वैसे कोई खास यूज नहीं है। उससे अच्छा मुझ अगर आप इसका सिलेक्शन सिलेक्शन लेकर के उतने रीजन रेंडर निकालो, इसका उतना ज़्यादा यूज होता नहीं है। और बाकी यहाँ पे आपका अबाउट रेंडर ये भी है, ये चीज़ों को उतना खास यूज होता नहीं है, मेनली यहाँ से आप इस पर क्लिक करते हो और रेंडर कर लेते हो। अभी मान लो मैं एक सेकेंड के लिए थोड़ा सा बहुत ज़्यादा हेवी मैंने कर दिया, twenty five पर, ट्वेंटी फाइव परसेंट करते हैं एंड देन एक रेंडर निकालते हूँ। ये हमारा रेंडर निकल रहा है। तो इस तरह से ये सब सेटिंग है। यहाँ से आप सेव करो, यहाँ से क्रॉस करके अगर अच्छा नहीं लगा रेंडर तो हटा दो, कितना परसेंट निकालना है यहाँ से आपको जहाँ भी कर्सर रखोगे उसके अकॉर्डिंग निकालने के लिए, रीजन रेंडर निकालने के लिए, ये मेनली रेंडर के लिए। बाकी यहाँ लेंस इफेक्ट वगैरह है, अगर चाहो तो आप इसे भी यूज कर सकते हो। यहाँ पे क्लियर इमेज, बाकी सब चीज़ें हैं। यहाँ पे हिस्ट्री वगैरह अगर आपको रेंडर का रखना है तो उसके लिए। तो इस तरह से ओवरऑल ये है। सबसे मेन जो आपको सिलेक्शन वायर कलर का चाहिए। अभी जैसे मैंने रेंडर का सेटिंग कर लिया, अभी छोटा सा एक रेंडर कम परसेंटेज पे मैं निकाल रहा हूँ, आप देख सकते हो 25% ही मैंने कर दिया। तो अभी एक दो चीज़ें और मैं बता दूं इसमें, एक बार रेंडर कंप्लीट हो जाए, बहुत जल्दी रेंडर हो जाएगा। ये हो गया, तो रेंडर हो गया। अब मैं अगर इसे चाहूँ तो यहाँ पर ये जैसे ये मैंने ये रेंडर कर दिया, ये कर दिया। अब इसी का मुझे वायर कलर चाहिए तो वायर कलर पे जाऊंगा। अब देखिए टेबल अलग कलर में ग्रीन, मुझे इसका कलर चेंज करना हो, कुछ भी एडिटिंग करना हो, एक क्लिक में आप फोटोशॉप में इसे सेलेक्ट कर सकते हो। देखिए छोटे छोटे टेबल्स, ये अलग कलर में, बैकग्राउंड अलग कलर में, तो ये काफ़ी फोटोशॉप में काम करने के लिए, एडिटिंग के लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है। यहाँ से जाओगे आप और यहाँ पे इसे, इसे भी आप चाहो तो कुछ भी रीनेम करके वायर कलर या जो भी आप इसे सेव कर सकते हो। जेपेग में मुझे करना था तो ऐसा कुछ आप यहाँ से इसे जेपेग में कर दो। आपको अल्फ़ा चाहिए तो अल्फ़ा कर दो। तो फिलहाल ये मैं बता दिया आपको। आप यहाँ पे एक मिनट के लिए ऐसा जाओगे और ये देख सकते हो, ये देखोगे आप यहाँ से इसे अगर आप लार्ज कर दो तो आपको क्लियर दिख, ये वुडन रेंडर एंड ये आपका वायर कलर। तो इस तरह से आप इन दोनों को सेव कर सकते हो, वायर कलर और आरजीबी रेंडर। तो ये चीज है, इस तरह से आप सेव करो रेंडर, vray frame buffer का अच्छे से यूज करो। बाकी चीजें और डिटेल में आपको जानना है, जैसे save current channel, save all channel image, save all image channel to sign in, save all image channel to separate file. तो जो यहाँ अलग अलग थे बहुत सारे अगर हो तो यहाँ एक ही बार में मैं इस पे जाऊंगा और एक ही बार में यहाँ मैं सेव करूंगा। मान लीजिए इसको मैं अभी डिलीट कर देता हूँ, इसे भी डिलीट कर देता हूँ और इस सब को मैं यहाँ एक ही बार में सारे को सेव कर सकता हूँ। तो ये चीज़ है, इस तरह से आप जा कर के यहाँ एक ही बार में बहुत सारी चीज़ें देखिए। अभी मैं क्या हुआ, आरजीबी ये भी सेव हो गया, अल्फा भी, आरजीबी भी कलर भी सेव हो गया, और ये आपका वीरे वायर कलर भी। तो यहाँ ये क्या हुआ कि एक ही क्लिक में, सिर्फ इस पे एक क्लिक करके मैंने सेव किया तो जितने भी आपके पासेस थे सारे सेव हो जाएंगे। तो उसके लिए तो ये चीज़ें हैं। लोड इमेज, इसमें अलग से कोई और इमेज लोड करना है। ये क्रॉस जो मैं बता रहा था पूरा रेंडर होने के बाद आएगा। अगर आपको रेंडर जैसे पसंद नहीं आ रहा है तो इस पर क्लिक करो, do you are you sure you want to clear all channel data, तो यहाँ पे आप यस कर दो, गायब हो गया आपका। फिर से रेंडर आपको, सॉरी मैं इस पे सेव करने क्यों जा रहा हूँ, इस पे अगर फिर से आपको रेंडर करना है फिर से रेंडर निकाल लो, तो वो चीज़ है। इस तरह से बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें। इन चीज़ों को, कुछ चीज़ों को आप आर एन डी करो। ये देखिए रेंडर, यहाँ से क्लिक ना करके यहाँ से क्लिक कर दो, स्टार्ट इंटरेक्टिव रेंडर फास्ट करने के लिए, ये सब चीज़ें हैं। क्लियर इमेज, जैसा कि यहाँ से क्लियर इमेज करना है, यहाँ से करना है, तो इसके अंदर बाकी चीज़ों को भी आप कलर क्लेमिंग ये सब आप देख सकते हो, zoom in, display colour options में B F B setting, तो इन चीज़ों को देखिए। बाकी बेसिक जो मेन मेन चीज़ें हैं वो मैंने आपको इसका क्लियर कर दिया है V-Ray frame buffer का। इस तरह से आप V-Ray frame buffer यूज कीजिए। क्लास अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, लाइक करना नहीं भूलेंगे, Subscribe कीजिए चैनल को, बेल आइकन बटन क्लिक कीजिए ताकि फ्यूचर के सारे अपडेट आपको मिलते रहें। एंड आई आइकन से जाकर के बाकी की क्लासेस अगर आप चाहते हैं देखना तो यहाँ से आई आइकन से देख सकते हैं। कोई भी क्वेरी है कमेंट कीजिए, कुछ भी किसी तरह का नया क्लास चाहते हैं, कोई सब्जेक्ट है आपका जिस पे आपको क्लास चाहिए तो वो आप देख सकते हैं, सीख सकते हैं एंड लाइव क्लासेस आप ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you.